विद्यर्थी मित्रव, मैं देविद्रव बर्मार, फ्रॉम सेंथ्मोर स्कूल, सूरर, स्टेंडर्ट एंग, सब्जेक्ट कुजराती, सेकेंड लेंग्वेज, लेस्टर नुम्र फाइज, स्विट क्रांटिना प्रनेताओ, पार्ट टू तो मित्रों हमने फर्स पार्ट में देखा कि इन्होंने कैसे अपना कारिया किया, आगे देखते हैं, सहकारी मनने दिस्थापना अंगे ना, वीचार वीजनू, वावेकर करनार, सरदर वललबभाई पटल हता, तेना स्वक्न जस्ता हता, रिभोन्दास पटल, अने ते स्वक्ना सेल्पी हता, डॉक्टर वर्गिस कुरियार, लगबग चार दायकावा सुदे, बन्ने खबे खबो मिलावी, अमुल ब्रान्ने, समग्र विश्वमा रसिद्धी अपावी, जिभोन्दास त्रान जून उग्रिशु चोरानों मा उग्रिश वर्ष्टी वए अवसान पाम्या, त्या सुदी विविद सहकारिक सेत्रों मा एकाजिक गुद्धावा उपर कारियरत रहिया, त्याले मित्रों, सहकारी मंदडीनी जी स्थापना करवानों जी विचार जहना आभियोंने, ये व्यक्ति हता सरदार वरलपगाई पटेल, और त्यानु स्वपन जोनारा हता रिभोन्दास पटेल, और ये स्वपनाने, ये स्वपनाना सिल्पी गिदाए चे, स्वपनाना सिल्पीनों मतब सुछ है, कोईपन पत्थर हुए, ये पत्थर ने जो साइडनों भग घाड़ी, ये मैं सील्पी बनाव माँए, ये एक सरस्वजा ने डिजैन करवा माँए, तो ये पत्थर ने पना अपने जग्याए मुपी, ये ने कोई डिस्प्ले करिये, कातों कोई धर्मनी जेतिया हो तो को ये पुजावीदी करें, तो ये पत्थर माँथी सील्पी बनावी, ये टले के एनुजी स्वपनातों जोई भग अश्पटले, परन्तु एने जी सेफ आपनार हाताने, ये डोक्टर वर्गी स्कुरियान हाता है, लगभग चार दायका सुझी बने खबो, खबये खबो मिलावी, अमोल ब्राणने समक्र विश्व माँ प्रसिधिये पावी, ये तो आगड़ पन आपने वादते समझी गया चे के दायका, एक दायको, ये टले 10 वर्ष, अहीं आपने चार दायका नी बात की लिछे, चार दायका, ये टले के 40 वर खबये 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 खबय आज अमुल ब्राण्ड तीने एना कारिया माटे दो ए अखा वीश्वा प्रसिद्धिय अपए त्रीभोंद आश्पडेल त्रांजू मुखनी सो चाड़ाममा एकानो वर्षना थाया त्यारे तेवो अउस्थान पाम्यां त्यामने दुनियाने विधाइली तो विविद्य सह कारिक सित्रियों मा अलग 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 उद्धा उपड अलग अलग जग्याय काम करियों और सारा सारा उद्धाय काहत बरी और पोते कारियरत रहिया तो एकाम गर्षुति हम रहें तरिक जग्याय को तनी सिवाओ आपी त्युपवन दास ना कॉमुनिटी लीडर्शिप पत्युपवर्ण अलग उपड़ आपवयों इस वीशन पुब्री सो चोशतमा भारत सरकारत रखी पद्म भुषण अलग आपवयों आपवयों आप आपवयों तनाना मोटा अनिक अलग मान सन्मान अने होद्धा उद्धा तेमने तेमनी सिवा की प्रोप्ति माटे मडे हा मित्र हैं ध्रीव दास पटलने community leadership. मुझे कि community हुए किने leadership करे, कि इतना कारिया करियो, लोकों न भेगा करवा, लोकों ना मनमा वीचार लाऊ, कि सहकारी मंद्री माट आटशार कारिया करे सके. अगर कारिया करियो जे leadership करियो, जे lead करी ने community ने, इना माटे आमने एवर प्राप्त थायो, अने ए रहोल मुनामतु फिलिपाइस नो रहमन म्यागनेसेस, फिलिपाइस माथे मोले हो नामतु रहमन म्यागनेसेसे एवर, ओके, आने चोसट माँ भारस साथा अध्रफ्थी, अवे 1964 माँ चारे, आमने एक एवर अतरीके संबंद क प्राप्त रहमन म्यागनेसे नो नामतु पत्मव भुष्ण अवर इतना नामतु अनेक एवर, सथे मानसन्मान, अने भुद्धाओ, एमने सेवाक्रिये प्रभुतियो माटे मढे हाँ, तो मिध्रों अहीं हमने, एव शरस्मचानु काम करें जने काने ने लोको एमने ने अ कोई व्यक्ति ने सारी जग्या कारियो करता होई, तो होई व्यक्ति ने तेहाँ चहीं हमने, काई कमानसन्मान, अप्पमावे, तो अवब भुद्धा प्रभुतियो माटे अवर इतना ने जीवान मा गली बगी सेवाक्रियो माटे ने ने आखे देखेंगे, इस्वीशन ओ को कदर सापडे, दर्लेक सब्ये, पोतानी इच्छा थी, एक एक रुपियों, एक कत्र करी, छ लाग, एसी हचार रुपिया ने ठ्याली बेड दरी, जलकल्यान प्रभुति मां हम्मेशां रस्षुरुची धरावता, त्रिभुवंदा से औने तेमना जर्मपत्दी मनी बहन ग्राम जनों माटे सक्य एटलू शेवा कारिया करवानी प्रभड भावनाने चरिकार्थ करवा संकल्प कर्यों, दल्टी वय, चिरंजी व्यस अपावेतेवी, एक कारिया युजनानों, पोतानी मडिली बेटने मूटी रखम्ती सुभारम कर्यों, जे धिभुवंदास तनना नामे आजे का त्रियो और बाड़ोपोना स्वास्चे नी स्यवानों लाभ आठसो थी पन वद्धू गाम में मडी रहेंची, तो भीत्रों यहां पर दिखा गया, लिखा है कि 1971, मतलब 1971 में उन्होंने अभी जो अध्यक्स है, अमूल डेरी के अंजर, उन्होंने स्व करता हूं तो अब आपने स्वाल रेटार्मेंट ले लिया, बट उस ताइम पर लोकों मतलब लोकादर सापड़े, प्रचंड रियाने बहुत, लोकों देखा कि इतनी सारी अच्छी सिवा की है, तो दर्यक्विक्ती ने क्या किया है कि अपनी अपनी इच्छा के अनुषा वन मान रूपी सभी लोकों से लिया और सभी लोकों से लेकर उन्होंने इखटा किया तो 6,80,000 ये बहुत बड़ी रखम होते है मित्रों और वो भी 1907 की बात है अभी तो 6,00 ज्यादा है लेकिन उस नाइम पे तो इस सभी ज्यादा हमें इख़ा दिखा दे रहे थी तो 6,80,000 उन्होंने इकठा किया सब लोगों से और सवच्छई चिक यान अपने मन से सबने दिया था तो इस बैग में भरके उन्होंने यहां पर वेट दी उनको गिप्ड किया कि आपने अच्छी सिवास्त किया तो हम लोग बहुत खुश है और खुशी के कारण आपको है सारी जी ह हम लोग पुश आपको पेट देना चाहते हैं बट उसी टाइम पर पटेल जी ने यह श्रीकार नहीं किया श्रीकार नहीं किया मतलब लिया बट जलक ना प्रवतिमा लोगों के लोगों के कल्यान की जो एक्टिविटी होती है उसके अंदर उनको ज्यादा रस था उनको ज् दोनों ने एक सेवा कारिया में बहुत ज्यादा मांदे थे लोगों की सेवा करना जिसको भी कुछ उसके लिए उसके लिए तुरंती कहां करना था उनका संकल पर रहता था यहां पर लिखाए धड़्दी वये शिरंजी वियस अपा है मतलब अब अब उनका काफी टाइम हो गये थे तो वो क्या डल्टी वाइनों मतलब से ज्यादा एज हो जाना और चिरंजी वियाने निरंतर अजीवन मतलब कोई मतलब अपने को कुछ नाम मिले ऐसा उनको ने सोचा और ये जो बड़ी रकम थी वो रकम का उनको अच्छी जगा परिश करने के लिए सोचा कि क्या तो ओपर सौथ्टे हैं, जो वोमन हैं, जिएशितनि वेका स्वास्थे के लिए. वोई भीमार है या उनको कुछ प्रेश्व है, तो ऐसी स्वास्थे की जो भी मुष्के लिए उसी मुष्के लिए टाइम पर ये जो तो एसी उनकी सेवा रहती है, तो ऐसे कम से कम 800 गाउं से भी जाना गाउं ने इसका लाब लिया है, मतलब काफी लोग इसने यूज कर रहे हैं, आज भी ये कारियरत है, श्विक रंतिना प्रणेका, अने सहकारी नोटिना स्वापन रश्टा तरीके, हाजेपन धीपवस, त् तो इमा आगरुनिय स्थान जराया चे, वीना शहकार नहीं उध्धार नी उप्तिने तेम ने पोताने जीवण साहिली, त्यमा जब कारियो प्राणलाली थी शार्थक करी बताया चे, मित्रों, यहाँ पर देखो, इस श्वित्कानची ना पंने ताम लापको पहले पतातों तो यहाँ पर पुनितायने जन्मा देनार और सहकारी मंटरी के सोपन दरस्ता, तो यह सब एक पुरा चैन था, एक कडी थी, एक केसा दूसरा, दूसर केसा दूसरा, तो ऐसे अलग-अलग, तीन-चार जन लोग मिने, उनकी सिवा हुई, और सिवा के कारान, जो खेवी, मतलब जो फार्मर से उनके रदे के अंदर एक मान-सन्मा जिसा स्थान दराया, तो उन्होंने एक सूत्र दिया, वीना सहकार नहीं गुद्दार, मित्रो, शहकारी मंटली, शहकार का मतलब है एक दूसरे के साथ जूगना, बड़ा-बड़ा, और एक दूसरे के साथ जूड़ना, अलग अलग तरीकिसे काम करते हैं, तो उसको हमारा कुछ सिद्धी पाते हैं, कुछ उद्दार बता है, तो जब तक किसी का सहकार किसी का सपोर्ट नहीं है, तो हम हमारा उद्दार कर सकते हैं, नहीं है, तो यहाँ पर यहीं समझाया गया है, कि वीना सहकार नहीं उद्दा ऐसा एक सूत्र उन्हों ने दिया और उन्हों ने अपने जीवन में ये सूत्र बना लिया और यही कारिया फ्राणालिक से उन्हों ने सारा काम कारिया सार्थक करके बदाया कि देखो सब के सहकार के सहकार से कितना अच्छा कारिया हम कर सकते हैं तो मित्र यह हमारी जीवन में अन्हें होना चाहिए चाहिए और किसी और स्भखार मेनीद्ट पीशन हे लिए Naham केलों मेरी होना चाहिए कि विनासरिण कान करना है तो ठीजा साथा है था खम किसी और स्थेया हूम के गよगा है तो कि यcious नुटै आप सकते हैं तो किसी ने किसी के सहाकार की, किसी के ने किसी के हैल्प ही ज़रुत परती है, हमें उपर चड़ना है, तो उपर चड़ने के लिए जैसे सीडी रहती है, तो सीडी वन बाई वन करके उपर जा सकते हैं, तो सीडी के सहारे, सीडी के हैल्प से हम उपर चड़ते हैं, तो मित्रो एक वाद कि हमें रहता है, विना सकार नहीं गुद्दर, इतनों गुज्रादी में ऐसा है, दूसरा भी वाक्या है, जाजा हाथ रडिया में, मनलब एक आदम अगर काम करेगा ना, तो वो काम दिखाए देगा, बट इतना फास्टली नहीं दिखाए देगा, इतना उसमें मित्रों, अभी तक हम ने जो स्वीट क्रांती के प्रणेता के पहले जो थे व्यक्ति त्रिवोंदास प्रेल उनके बारे में देखा, अभी हमारे दूसरे जो व्यक्ति है, जो स्वीट क्रांती के प्रणेताओं में एक दूसरे हेरो है, दूसरों ने उहां बहुत अच्छा काम किया। हो है डॉक्टर वर्गिश कुरियन। डॉक्टर वर्गिश कुरियन। इजनेर नो अभ्यास पूर्णा करिया पच्छी इस विशन उग्णी सो चुम्मा लिसमा टाटा आयन एंड स्टील कंपने। जिसका सौट सो में टिसको टी आई एंड सीको मां एप्रेंटिस तरीके एक युवान में पसंगी थाई। ते युवान ना मामा जौन मत थाई। टाटा इंड स्टीज ना डाइडेक्टर होवा थी। ते एक बेवकत जम्शित कुर्णा आव्या। त्यारे आ युवान ने मढिया। युवान इजनेर ने तेना गल्या। बदय खुब ना पाड़ी छता तेमने सामेथी नौकरी छोडी थी। कारण आपता तेमना कहिए। हवे अही कुरिया नथी रहियो। हुम मात्र उपरी अमलदार्मों भानेजित रहियो छु। जे मने मन्जूर नथी। आव अडग आत्मविश्वास औने खुबदारी धन धरावना रधा वर्गीज कुरियर। तो वित्रोप उन्हों ने एंजिनियर का जोग स्टड़ी था और कम्प्लीट कर दिया। और जब फर्स्ट एप एक अपरेंटिस की ड्यूटी जोएन कर रहे थे 1944 में तो उन कंपनी का नाम था टाटा आयनन स्टील कंपनी जिसको सॉट फ़र्मम्टी इसको बोल सकते हैं तो इनकी पसंद ही हुई अच्छा उनको इंटर्यू हुआ तब उनको महापर अपवाइन किया। और यह जो डॉक्टर वरीज कुरियन थे महापर काम कर रहे थे तो उसी समझ मामा इनके थे जुनका नाम था जुहन मत थाए वो टाटा इंटिस्टेट क अच्छा ने डाइडेक्टर थे तो जमसेत्पुर्मी जो काम कर रहे थे तो जमसेत्पुर्मी वो एक दो बार आये तब युगान मतलब ये डाक्टर वरी सुलियन ने देखा कि ये तो मेरे मामा है और उनको ये बसंद नहीं आया कि जहां में काम करता हूँ वही डाइडे उपर मेरे उपर जो है, मैं उनका बहांजा रहके बंजा होगा, तो मुझे एक काम करना नहीं है, तो उन्होंने ही मन में सोचा, और उन्होंने अपना जोब छोड़ दिया, वही के लोग थे, उन्होंने बुहत बोला, कि आपको और मामा से क्या लिना देना है, आपका काम तो बढ़िया है, आपको छोड़ना नहीं चाहिए, लेकिन उन्होंने ये सम्मझूर रही किया, मतलब ऐसा उनका जो आत्मविश्वास एक्दा बढ़ता और खुददारी, ये खुद के उपर ही जिना देना है, किसी की हेल्फ लेनी बातलर है, बर जो कारियां करता हूं, तो क अपना कारिया होने के बाव उजुदी, ये मामा की वज़े से उन्होंने कारिया छोड़ दिया, कि जाहां मेरा मामा डाइरेक्टर है, वहीं में काम नहीं कर पाऊंगा, तो ऐसे डॉक्टर वर्थी सुरियन थे, हाँ तो वित्रो डॉक्टर वर्थी सुरियन का ये जो गुजरात राज्या के अमूल डेरी में क्या, उनका प्रोग्रेश राट, कि इनके कारण, ये कम्णी कहां से कहां पहुंच गहीं, इनके बारे माम आगे देखेंगे, तो गुजरात राज्या मां आवेला आणन अगर अमूल डेरी द्वारा, मिल्क सिती नी उडख अपावनात, वर्गिष्ण जन्म, सीरियन खिस्ची परिवार मा, 26-261 रोज, कैरलाना कैलिकेट गामे थयो, प्यमना पिता, मुठेन परक्कल, पुरियन, सिविन सरजनता, वर्गिष्ण नाम माताने सिक्षन आने संगीत मां विशेश रशतो, ति वो पियामों पर्थी अदुबुद संगीत ना सुरो वहावी सकता, चार बार पहिनों मां, वर्गिष्ण तीजु संतान मता, तेमनों सालेई सिक्षन गाममां मोंना करी, मद्रास, आजनी तारेक मां व्यागने, चन्ने गईये छे, तो तेनी लोएला कोलेज मां थी भाउतिक सास्तर, विशेश मां तेमने बीया सीगी पदवी प्राप्त करी, त्यार बाद ग्विंडी कोलेज ओफ एंजिनेरिं, मद्रास मां थी इज्ञेर्णी प्रदवी प्राप्त करी, कोलेज मां प्रवे समय मां चाओज वर्ष्ट न उंपरा थी, श्वाव लंबना आग रही, बन्यार मित्रो, यहां पर जो वक्टर वर्ष्ट कुरियन की बात करें, तो उनका जन्म हुआ था, सिरियन क्रिस्टन फैमिले में, उनकी डेट अब बर्थ है, 26th October 1926, और इन्वन एक अमूल्ड एरियाने मेर्ट सिभी की पहिचार कराने वाले यही एक वक्टर वर्ष्ट कुरियन जिनका क्यारला में कैलिकट गाउं के अंदर जन्म हुआ था, उनके बिता सिविल सर्जन थे और उनकी जो माता थी, उनको तो एज्यूकिशन में भी रस था, और साथ में संगीत में तो बहुत ही रस था, तो वो पियामों के उपर तो वो चार भाई और भाहिनों के उपीच में थर्ड नंबर का इनका नंबर था, बक्टर वर्ष्ट कुलियन का, उनका पुरा जो एज्यूकिशन है, प्राइमरी का पूरा एज्यूकिशन अभी हम चैन्ने कहते हैं, उसी टाइम पर उनका नाम था, मजरास, तो मजरास की अभी नाम चैन्ने की, जो नौयला कोलेज में हैं, उन्होंने फिजिच के सब्जेक के अंदर, B.N.C. याने बैसलर ओफ साइंस, तो इन्होंने ये वहाँ बरसे डिग्री प्राप्त की, और उसके बाद उन्होंने ग्विंडी कोलेज ऑप एंजिनेरिक, मतलब उन्होंने इसके बाद कोलेज में क्या थे कि सबसे कम उम्र वाले, मतलब 14 साल की जो उम्र थी तभी उन्होंने कोलेज जोएंट गिया, और तभी ये जो सभी बच्चों के वीज में ये ही सबसे अकेले थे, मतलब ऐसे अकेलियाने छोटे थे, सबसे छोटी इनकी इसी, तो क्या करता इसके अपने इजवालों के साथ बात करते हैं, काम करते हैं, बट इस अकेले हो जाते हैं, तो सारी जो प्रोब्लेम्स होती, जो कारिया करना जो भी उनको था, वो अकेले करना था, संगर्ज होती ही कर देते, मतलब जब कॉलेज में से उनको एक पर्थम जो उनका स्टैप वहीं से वरकिस उर्यान को सेल्फ डिफेंड़न, मतलब कुछ के उपर ही कारिया करना है, आगे बढ़ना है, मतलब किसी के उपर अधर नहीं रखना था, कुछ के उपर अधर रखना था, उनको एक आगर हो गया, कि अगर मैं मेरा कारिया करता हूं, तो मैं अकेला हूं, मु वही अपना कारिया कर पाए और हड़को अधस हो गए कि अभी मुझे मेरा कारिया करना है तो पहले से उन्हों ने सोच के रखा कि ये साड़ा कारिया मुझे ही मेरी इसाफ से करना है तब ही से वह सेल में डिपेंडेंडन हो गये किसी के उपर आता रखना नहीं रगा इनके जीवन में अगर आके देखे तो वर्गीश कुलियें ने धहतु सास्त्र और ने नुकलियर फिजिक्स मां अनुशनातर थवानी इच्छा आती तेथी ब्रिटीश सरकार द्वारा चाहती सिस्य वुतिने मेरी अमेरिका अभ्यास मांटे जवानों फॉम बरी जमा तेमनी डेरी एंजिर एगनावसी मां पसंदगी थे तेमाटे नी खूरव सरत सरू पे तेमने इंपिरियर डेरी रिसर्च इंस्ट्टूट नामनी संस्ता मां बैंगलोग आठ मास नी तालिम लेवा जवाँ पडिया तेमने प्रथम वकत डेरी प्रभुतिना मुनुबु सरकार ना संतोष खात डेरी एंजिनेरी ना किकलाप अभ्यास कमाओ तेमने प्रभुना करिया परन्तु अनुस्तातक ने पद्वी तो तेमने धादू सास्त्र और निकोले फ्रिजिक्स स्विश्यों मां डिस्टिक्शन साथे पास करी और इंस्टिक्शन नाइटीन फूट जाना था मतलब उनकी इच्छा थी बट तब अपने देखा कि व्रिटीस सरकार के साथ एक जो बोला जाता है कि अपरोड में पढ़ना है तो उसके लिए है जोबिशन के लिए गोवर्मेट उसको सिस्य उड़ती स्कॉलरशिप देती थी तो उसी टाइम उने स्कॉलरशिप अपर फॉर्म भर दिया पर हुआ कि उनके नुकलेस मिजिक्स में तो नंबर में लगा लेकिन डेरी एंजिनियर्म में पसंद्गी हो गए अभी पसंद्गी हो गए तो उनको लिए एक शर्त थी कॉलसे शर्त थी कि उनको ने एक काम करने से पहले उनको आठ मास का एक जाना था तो हुआ पर उनको ने तालीम के लिए गए और ये तालीम हो लेते है तो उनको डेरी एंजिनियर्म में आगे लिया जाएगा अधरवाइसन को उनकी शर्त थी सर्त के हिसाब आपको जाना पड़ा तो यह हमने प्रथम अकतमों हाँ पर उनको ने फॉस्ट टाइम देखा कि डेरी जो डेरी अक्टिविटी रहे उनके उपन को संब्धने का मौका मला। 1946 में Michigan State University अमेरिका में रहकर उन्होंने स्कॉलर से उनको स्याटिस्फाइड होता है इसी कराण उन्होंने डेरी एंजिनेरी का जो स्टडी था उनको पुड़ा कॉम्डिट किया बट साथ में साथ में उन्होंने मास्टर डिग्री भी ली धातु साथ सा निकुलेस विचिक्ष अपने जीवन में जो कुछ करना था वो करके अपने जीवन में जो कुछ करना था वो करके कि करने कि कि questionnaire कीने एन्यहाव में फोयादा है इज कारिये हें देखो मित्रों उनको जाना था जा ना था जा दया दुसा स्क्रिशिक्स में फिलभी स्कॉरसर के कारण उनको जाना बड़ी एंजिनेरी में बट लेइंजिनेरी में नहीं किया बने शो इसको एक्षप किया, क्यों उनको आगे बढ़ना था, तो मित्रों, हमारे लाइफ में, कभी-कभी ऐसे बहुत सारे प्रोब्लेम्स आते हैं, कभी-कभी लुझते हैं, कि मुझे यह नहीं करना था, मुझे यह करना पड़ते हैं, तो ऐसे टैम, अगर हमें कुछ अपोश्य न सारे के अपना इंगें, तो अपोश्य विए एक्षप करना है, अपोश्य विएक्षप करना के बाद is की लगन से मैनत करने हैं, तो मैनत करने कमाणा आगे निकास सब कर काम करने के तरीका था कि og गात्म हो भी हुगा था तो विट्रों एसा नहीं है कि हमें बेंधक करने का में द्र Heim struggle है बेर जान आख़ा जाता है कि नहीं मैं कुछ भी करके आगे कडोंगा तो ऐसे डॉक्टर वर्टी स्कुलियन के वीचा रखर हमारे जीवन में उतार के अगर उनकी जो लाइफ्टाइल के जरिया हम अगर जियेंगे न मित्रो तो हंड्रीड परसन हम भी आगे निकल सकते हैं तो मेरा तो आपको यही कहना है कि कभी आगे जीवन में ऐसा कुछ प्रॉब्लम अगर आता है तो डॉक्टर वर्टी स्कुलियन की तरह हमें भी उसका एक्षण करना चाहिए मैं तो आपको यही चीज़ मुल रहा हूँ ओके मुत्रो